नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हम तक पधारे हैं और सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं आपके चैनल के माध्यम से।
जी तो सर आज आप क्या मतलब एक नया मतलब किसानों के लिए लेके आए हैं?
जी। आ, सबसे पहले तो मैं किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि आ, मेरा नाम अविनाश है और हमारी कंपनी का नाम है Farm Sathi Agro Industry जो राजस्थान के Jaipur में है।
हाँ।
और आज हम किसान भाइयों के लिए लेके आए हैं एक पावरफुल पावर रिपर मशीन जिसके माध्यम से आप सभी खड़ी फसलें जिनकी हाइट ये मान लीजिए कि सात से आठ फीट तक की हाइट है, उनकी कटाई अपन आसानी से कर सकते हैं।
तो सर मशीन की कुछ बेसिक जानकारी दीजिए किसानों को।
सर ये एक पावरफुल पावर रिपर मशीन है जो मतलब हैंड ऑपरेट है, बिल्कुल आसानी से एक इंसान इसको पीछे से ऑपरेट कर सकता है।
जी। हम्म।
इसमें पाँच एचपी का जैसे अपन बात करें तो ग्रेविस कंपनी का इंजन लगा हुआ है जो पावरफुल, काफ़ी पावरफुल इंजन है। जैसे ऑटो रिक्शों में लगने वाला जो इंजन है वही इंजन हमारी कंपनी ने इसमें सेट किया है। और आगे इसमें जो ब्लेडें लगी हुई रहती हैं जिनसे क्या जो भी खड़ी फसल रहती है उनकी कटाई जी जी उनकी कटिंग होती है।
कटिंग होती है।
और टायर भी है तो मतलब कहीं पे लाना ले जाना बिल्कुल अपने लिए ईजी रहता है।
जी। तो अब बात आती है कि किसान इसको ऑपरेट कैसे करेगा?
सर ऑपरेट करना इस मशीन को बहुत ही इजी है। जो चलाने वाला जो भी बंदा है वो पीछे से मतलब इसमें जो क्लच है या फिर गियर है, मशीन को आगे खिसकाने के लिए जो फॉरवर्ड करना है या बैक करना है तो उसके लिए पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम है, या स्विच बंद करना है मतलब मशीन का इंजन का स्विच कंप्लीट बंद करना है, वो मतलब एक ही जगह पे अपन ने पूरा इस तरीके से सेट किया है ताकि मतलब किसी भी टाइप की दिक्कत नहीं है किसान भाइयों को इसको चलाने के टाइम पे।
जैसे आप बोल रहे कि यानी कि इसको बहुत ही आसान ऑपरेट किया जा सकता है, तो जैसे अगर किसान को मतलब कटाई शुरू करनी है, उससे पहले अगर इधर उधर ले जाना है तो उसके लिए क्या सिस्टम है इसमें?
जी। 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 ये इंजन जैसे ये इंजन है इसका पाँच एचपी का, इस इंजन को स्टार्ट करना है सबसे पहले तो अपने को क्या है, इसके अंदर जो ये डीजल वाली मशीन है तो इसमें अपने को डीजल डालना है और इंजन के अंदर जो इंजन ऑयल है उसका लेवल है वो भी चेक करना है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद में जैसे ये रस्सी से स्टार्ट होती है ऑटो रिक्शा की तरह, तो इसको रस्सी से स्टार्ट करना है।
हम्म।
उसके बाद में अपन बात करें तो इसमें ये दो गियर आते हैं, एक गियर पे डिपेंड होता है कि मशीन अपने को आगे करनी है या पीछे करनी है, मतलब इसका जो व्हील है, व्हील का मूवमेंट होता है या फिर जो टायर आगे पीछे चलते हैं वो इस गियर पे डिपेंड है।
जी। हम्म। हम्म। रिपर आगे से बंद रहेगा।
जी, रीपर आगे से बिल्कुल बंद रहेगा।
जी।
बात करें इसकी तो ये रीपर जो कटाई अपने को जब शुरू करनी है तब अपने को इस गियर का इस्तेमाल करना है।
अच्छा, आगे करेंगे तो यानी कि कटाई शुरू हो जाएगी और पहिए भी घूमने लग जाएंगे।
जी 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 जी, दोनों एक साथ घूमेंगे और पीछे करेंगे तो मतलब आगे की कटिंग वाली ब्लेड्स वो बंद हो जाएंगी, बाकी पहिए इसके चलते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
पहिए को रोकना है तो इसको भी पीछे करना पड़ेगा, इस गियर को भी।
जी। अब बात आती है कि यानी कि ये जो पूरा सिस्टम है इसमें जैसे आगे ये रिपर की जो ब्लेडें वगैरह लग रही है और ये पूरा इंजन वगैरह है, तो ये अगर जैसे पूरा खुल जाता है कि कैसे क्या है मतलब?
जी जी, ये सर बिल्कुल ही एडजस्टेबल है पूरा का पूरा, इसको अपन आराम से खोल सकते हैं और बांध कर सकते हैं, जिसके अंदर क्या ओनली अपने को दो नट पे टिकी हुई रहती है पूरी की पूरी मशीन। उन नटों को खोलना है और बंद करना है, मतलब अलग कर सकते हैं दोनों को, कहीं भी लाना ले जाना उसके हिसाब से इसको डिजाइन किया गया है ताकि मतलब ईजी रहे। कहीं दूसरी जगह लेके जाना है ट्रांसपोर्ट के माध्यम से या कहीं दूर की जगह जाके अपने को कॉमर्शियल लेवल पे काम करना है, उसके हिसाब से इसको बनाया गया है ताकि दो हिस्से अलग अलग हो सकें।
अच्छा, तो किसान इसको कैसे मतलब एडजस्ट करके यूज लेते हैं?
सर इसको एडजस्ट करना बहुत ही ईजी है। जैसे आप देख पा रहे हैं तो इसके अंदर ये आगे का हिस्सा है और ये पीछे वाला हिस्सा है।
जी जी,
दो नट जो आप देख पा रहे हैं नटों पे टिकी हुई रहती है और एक ये बेल्ट लगता है। आगे वाले पीछे वाले हिस्से को अपने को जोड़ना है और ये बेल्ट चढ़ाना है, मतलब अपनी मशीन बिल्कुल काम करने के लिए रेडी है।
यानी कि बहुत इजी है।
बिल्कुल ईजी है सर।
अब सर बात करें कि फसल की, यानी कि कौन-कौन सी फसल की कटाई कर सकती है मशीन और कितनी ऊंचाई से कटिंग कर सकती है?
सर ये मशीन ज़मीन लेवल से लगभग ये मान लीजिए कि एक इंच, मतलब एक इंच से कटाई शुरू कर देती है।
जी
और बात करें अपन फसलों की हाइट की तो लगभग आठ से नौ फीट तक की हाइट वाली फसलों की कटाई भी अपन आराम से कर सकते हैं, जिसके अंदर अपना जो भी ज्वार है या फिर जैसे सोयाबीन है, गेहूं है, बाजरा है, मकई है, या यहाँ तक छोटे की बात करें रिजका है, बरसीम है, वो भी अपन इस मशीन से आसानी से काट सकते हैं।
जी, यानी कि एवरेज अपन दो फीट से आठ फीट तक की फसल जो है उसको आप आसानी से काट सकते हैं।
मत आप चाहे ये कह लीजिए कि ज़मीन से एक इंच ऊपर से काटती है तो मान लीजिए डेढ़ इंच से लेके और आठ फीट नौ फीट तक की जो भी फसल है वो ये मशीन काटेगी।
जी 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 जी
जी अपन यहाँ तक की बात करें छोटी फसलों में जैसे अपने मूंग है या फिर सोयाबीन है, उनको काटने में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है इस मशीन का।
हम्म हम्म
सोयाबीन में तो ये मान लीजिए नंबर वन है।
अच्छा, यानी कि अभी सीजन ही सोयाबीन का ही आ रहा है।
जी जी जी
जी, अब बात कर लेते हैं फ्यूल कंजप्शन की, यानी कि जैसे आप बोल रहे हो डीजल, तो एक घंटे में कितने डीजल की खपत होती है और एक घंटे में कितनी कटाई कर देती है?
सर, इस मशीन का एक घंटे के अंदर जो डीजल का जो कंजप्शन रहता है वो लगभग 600 से 700 ml के लगभग रहता है, जिसके अंदर एक घंटे के अंदर अपन ढाई से तीन बीघा तक का एरिया अपन आराम से कवर कर सकते हैं। और बाकी डिपेंड ये भी करता है कि आपने कौन सी फसल लगा रखी है, उस पर उसके हिसाब से 10-15 मिनट ऊपर नीचे हो सकता है।
और वो भी डिपेंड है यानी कि कितना फास्ट चल रहे हो वो है, कैसे यूज कर रहे हो वो।
जी जी हाँ, ये जी यूज़ करने पे सबसे बड़े डिपेंड है सर।
सर अब जैसे कोई किसान अगर इसको खरीदता है और यूज करता है तो कोई ऐसा खतरा है इसमें सर?
नहीं सर, खतरे आ, किसी भी टाइप का इस मशीन में वैसे कोई खतरा है नहीं। खतरे को भांपते हुए ही हमारी कंपनी ने इसके ऊपर से जैसे ये कवर है, ये कवर लगाया है ताकि मतलब ऊपर जैसे कुछ गर्म हिस्से रहते हैं, इंजन जहाँ चलता है या अपना जो भी नीचे के फैन बेल्ट वगैरह वगैरह हैं उस तक अपना हाथ ना पहुंचे, उसके लिए हमने ऊपर का कवर डिजाइन किया है।
अच्छा। हम्म
उसके अलावा बात करें जैसे कटिंग टाइम के अंदर जैसे कोई आगे पत्थर आ जाता है या फिर कोई हार्ड चीज़ आ जाती है जो मशीन से नहीं कटती है, तो उस टाइम पे क्या होता है, जो ये फैन बेल्ट है ये ऑटोमेटिकली स्लिप मार जाता है और जो आगे की जो ब्लेडें होती हैं वो उन काम करना बंद कर देती हैं, मतलब रीपर चलना बंद कर देगा। और वैसे टूटने का खतरा है नहीं क्योंकि ये जो ब्लेड है इसके अंदर जो भी लगी हुई है वो एसएस की स्टील की ब्लेडें हैं, तो उसमें टूटने फूटने का खतरा है नहीं, और बाकी फ़ैन बेल्ट स्लिप मार जाएगा तो ऑटोमेटिक वो रुके जाएंगे।
अच्छा, तो एसएस की तो फिर वो जंग रोधी भी होगी सर?
बिल्कुल जंगरोधी है सर, बिल्कुल।
सर अगर बात करें अपन Subsidy की, तो सरकार इस पर कितनी Subsidy देती है सर?
जी जी। देखिए सर, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जो सवाल है वो किया है।
जी।
ये हर किसान का सवाल होता है कि जो मशीन अपन ले रहे हैं उस पर अपने को Subsidy कितनी है, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से जो अनुदान है वो कितना दे रही है सरकार अपने को।
जी। जी।
तो देखिए अलग अलग स्टेट में, अलग अलग राज्य में वहाँ की राज्य सरकारें हैं, वो अलग अलग परसेंटेज डिवाइडेड होते हैं वहाँ पे कि कौन से कृषि उपकरण को कितना कितना Subsidy देना है।
हम्म। हम्म।
जैसे बात करें हमारे अभी राजस्थान राज्य की, तो यहाँ सरकार 40 से 50 परसेंट तक की Subsidy है वो आपको देती है।
हम्म। हम्म।
कुछ राज्य ऐसे भी हैं जहाँ पे 70 परसेंट तक Subsidy मिलती है।
हम्म।
तो किसान भाई को क्या रहता है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में इसकी इंक्वायरी करनी रहती है कितना Subsidy इस पे मिलता है। बाकी जो भी सहायता होती है किसान भाइयों की Subsidy से संबंधित वो हम करते हैं। बाकी जो Subsidy है वो क्या वहाँ की राज्य सरकारें हैं उन पे डिपेंड करता है कि मतलब उस वो कितने टाइम में किसान भाई के खाते में आती है।
जी। हम्म।
मतलब नॉर्मली माने तो डेढ़ से दो महीने का टाइम तो सरकार लेती है Subsidy आपको देने के लिए, लगभग लगभग मान लीजिए।
ए, जी। इससे ज़्यादा भी हो सकता है और आजकल तो बजट के ऊपर भी निर्भर है, यानी कि बजट आ रहा है या नहीं आ रहा है वो।
हो सकता है। जी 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 जी।
अब अगर कोई भी किसान साथी इसको खरीदना चाहता है तो कैसे खरीदेगा?
आ, सर किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि खरीदने के लिए किसान भाई हमारे यहाँ विजिट कर सकते हैं और यदि वो चाहें तो घर बैठे भी मंगवा सकते हैं।
जी।
हमारी कंपनी दोनों ही टाइप की सर्विस है वो किसान भाइयों के लिए उपलब्ध करवाती है।
जी, तो अब बात आती है यहाँ पर कीमत की, क्योंकि किसान साथी का पहला ही सवाल रहता है कि सर इस मशीन की कीमत क्या होगी?
जी। यदि हम बात करें सर इसकी कीमत की तो हमारे पास क्या इसके दो मॉडल उपलब्ध रहते हैं।
जी।
जैसे अभी आप ये देख रहे हैं डीजल वाला इंजन है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास पेट्रोल इंजन भी उपलब्ध रहता है। डीजल इंजन की बात करें तो ये मान लीजिए इसकी कीमत रहती है एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये के लगभग, ठीक है, जिसमें हम कस्टमर को घर तक पहुंच देते हैं।
हम्म। जी।
अब बात करें अपन पेट्रोल इंजन की तो उसकी कॉस्ट रहती है एक लाख तीस हज़ार रुपये के, उसमें भी हम किसान भाई को घर तक की पहुंच देते हैं।
अच्छा, तो कुछ अब मेंटेनेंस Warranty वगैरह, कुछ सर्विस वगैरह क्या है?
देखिए सर, मैं मेरे किसान भाइयों को बताना चाहूँगा, वैसे तो इस मशीन में कोई खराबी आज तक आई नहीं है।
जी।
जिस भी किसान भाई ने हमसे मशीन ली है उसके साथ कोई भी किसी भी तरह की मशीन के संबंधी समस्या नहीं आई है।
हम्म।
बाकी फिर भी यदि कोई समस्या आती है तो हम बैठे हैं किसान भाइयों के लिए, हमारे से हमसे संपर्क कीजिए, जो भी समस्या है हम उसका समाधान करेंगे।
हम्म।
और एक साल तक कंपनी की जो इंजन के ऊपर है Warranty रहती है, क्योंकि जो ग्रेविश कंपनी है इसके बारे में सभी किसान भाई जानते हैं, Warranty वो इंजन पे ही रहती है एक साल के लिए।
जी। हम्म।
तो एक साल में कोई परेशानी आती है तो किसान भाई हमसे संपर्क कर सकते हैं।
जी जी, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है, बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।
जी, जय श्री राम।